सभी सब्सक्राइबर और व्यूवर्स को ईद की मुबारकबाद, मीठी ईद की मुबारकबाद। यह स्पेशल ईद के लिए वीडियो है। इसे आप यदि सीखना चाहते हैं बेसन के लड्डू, तो आप देख रहे हैं बेसन को हल्की हल्की आंच पर इसको सेकना है। इसका जब कलर, अ, बेसन का थोड़ा सा डार्क हो जाए तब आपको इसको उतारना है। और ये ईद की स्पेशल वीडियो है। सभी को ईद की मुबारकबाद, जितने भी व्यूवर्स हैं और सब्सक्राइबर हैं। तो मेरे घर पर जब लड्डू बन रहे थे बेसन के, तो उस समय का ये वीडियो है। आप देख सकते हैं बेसन को गर्म करने के बाद इसमें हमने शक्कर का बुरादा करके इसको शक्कर को इसमें मिलाना है। अच्छी तरीके से मिला दें। कितना मीठा करना है ये आप अपने हिसाब से देख लें, उस हिसाब से आप शक्कर मिला दें। और अच्छी तरीके से मिलाने के बाद जो मेवा रहती हैं, काजू और बादाम, ये सारी जो मेवाएं हैं उन्हें आप इसमें अच्छी तरीके से कूट कर खलबत्ते की मदद से इसमें मिला दें। अच्छी तरीके से मिला दें ताकि यह अच्छी तरीके से पूरे बेसन में हमारे मिल जाए। और इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें इसमें आपको जो घी रहता है आपके पास उसको मिलाना है। साथ ही साथ जो इलायची आप खुशबू के लिए इसमें इलायची की दो से तीन जो इलायची है उसको मिला दें। और घी में घी गर्म करके इस बेसन में हम घी मिला देंगे। ये आप देख रहे हैं घी हमने मिला दिया है। और अब इसको अच्छी तरीके से मिलाकर इसके लड्डू बनेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसको आप इस प्रकार मिला दें। जब ये पूरी तरीके से मिल जाएगा तब इसमें लड्डू आप बनाएंगे। और जिस साइज़ के आप लड्डू बनाना चाहते हैं उस साइज़ के बना लें। साथ ही साथ जो गरी का बुरादा रहता है आप उसको अलग एक प्लेट में रख लें। जब आप लड्डू इसको बना लें तो लड्डू बनाने के बाद जो गरी का बुरादा है उस पर एक बार घुमा दें ताकि पूरी गरी जो रहती है, गरी का बुरादा जो है वह उसमें मिल जाए अच्छी तरीके से, और देखने में भी सुंदर लगेगा और खाने में भी स्वादिष्ट लगेगा। ये स्पेशल ईद की मिठाई का वीडियो आपने देखा। आप देख रहे हैं कि लड्डू आसानी से बना सकते हैं घर पे, और जो मेहमान आए उनको आप खिला सकते हैं।
इस प्रकार गरी का जो बुरादा है इसमें आप पूरे घुमा दें तो पूरी जो गरी का बुरादा रहेगा वो आपके लड्डुओं में चिपक जाएगा, तो देखने में सुंदर लगेगा, खाने में सुंदर लगेगा और स्वादिष्ट लगेगा। तो जब भी आपके घर पर कोई मेहमान आए तो आप घर पर ही स्वादिष्ट लड्डू बनाकर अपने मेहमान को खिला सकते हैं। ईद स्पेशल वीडियो यदि आपने देखा है तो धन्यवाद।